तो जहें दोस्तों एक और बहुत बड़ी रिलेशन भरती आ चुके जो कि आई हुए ब्रिगेड ओफ गार्ड रेजिमेंट दोस्तों यह चार्ट एक दो दिन पुराना हो गया लेकिन मैं किसी कारण वर्स वीडियो नहीं बना पाया तो दोस्तों तो मैं आपको जह डीटेल् प्राश्टर में पढ़ता है इसका सेंटर तो दुस्तों मैं क्लियर होगी आपका उसके बाद मैं आपको पूरा डीटेल्स में दाता हूं कौन-कौन से बच्चे जाएंग इसमें और स्पोर्स वाले बच्चे भी स्पोर्स वालों की भरती है तो आप देख सकते स्क्रीन प अतलब इसी स्टेडिय में आपकी रनिंग होगी यह को क्लियर हो गया उसके बाद देखिए आपको टोकन मिलने वाला यह याद रखिएगा उसके बाद देखिए 23 और 24 को आपको रनिंग होगी फीजिकल फीजिकल टेस्ट होगा और आप बता दो इसमें कौन अधिया है और इंडियरल इस्टेट है यह को क्लियर कर दिया उसके बाद देखिए 25 और 27 तारीकों आपको आपका जो फीजिकल पास हो गया है तो उनका डॉक्यमेंट चेक होगा और और डीज़ वेरिफाई होगा इसी स्टेडियम में यह आपको क्लियर हो गया और बात करत कोई पॉइंट है तो उनको रेफर किया जाएगा आपको एमेच में इदेखे लिखा है एमेच में आपको भेजा जाएगा और एमेच आपका एमेच कमटी खिड़की यह दो जग़ब भेज सकते हैं आपको कई दूर नहीं वेजेंगे उसी जग़ब भेजते हैं जहान अस करते हैं यहीं तो होगी यह रिले वालों को बात करते हैं नीचे आते हैं थो नीचे दोस्तों वत्तों इसो फौट वालों के लिए जरूर जाइए तो देखिए 29 सगस्त को आपकी भरती चलने वाली है आपको वही जो टोकन मिलेगा अफिए 30 से लेकर एक सितंबर तक तीस से लेकर एक सितंबर तक आपकी स्पोर्ट्स की जो ट्रायल हो चलने वाली है इसी देखिए अलबर्ट एका स्टेडियम हावा सिंग कॉंप्लेक्स और महताब बॉक्सिंग हॉल इस जगर ट्रायल आपका होगा उसका बात करते हैं देखिए जो मेडिकल होने वाली है और जो जिनको मेडिकल पॉइंट मिलेका उनको एमेच रेफर कर दिया जाएगा यहाँ पर तो इस तो क्लियर हो गया मैं बता दू कि अधर सेंटर कुछ बच्चों का सवाल है कि अधर सेंटर लेता है कि नहीं दोस्तों बता दू अधर सेंटर इसको लेकर की यह होता है यह बेकार है मतलों इतना बड़कार है यह लोगों क्या बोली तो इस अधर से दूर रही है कितने का बैच बनता है कि देने की रनिंग होती है सब चक्र चुप-चप भरती देखने जाए और स्पोर्स वाले आराम से इसमें भरती देख सकते हैं औ रिलेशन वाले बच्चे तो वीडियो थोड़ा लेट हो गया था उसके लिए और टेलिग्राम ग्रूप में जरूर जोइन कीजिए वहापे आपको यह चार्ट मिल जाएगा तो तक के लिए जाएं दोस्तों